Kangana Ranaut की फिल्म Emergency की रिलीज को लेकर विवाद जारी है। सिख संगठनों ने विरोध किया है। कंगना ने Bhindranwale को आतंकवादी कहा और अपनी फिल्म के सही होने का दावा किया। फिल्म के पोस्टपोन होने से उन्हें आर्थिक नुकसान भी हो सकता है। तो चलिए बात करते हैं इस वीडियो में कि क्या है पूरी खबर। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को Like और शेयर करना मत भूलना।
Please subscribe to our channel.
So hello and welcome guys, मैं हूं कोमल और आप देख रहे हो Studio Adda. Bollywood actress Kangana Ranaut की फिल्म Emergency की रिलीज का फिलहाल कोई अता पता नहीं है। कई बार पोस्टपोन होने के बाद तो अब एक्ट्रेस भी झल्ला गई है। 6 सितंबर को आने वाली इस मूवी को सेंसर बोर्ड ने सर्टिफिकेट दे दिया था, पर कुछ बदलाव करने होंगे और उन्हीं के बाद वो फिल्म रिलीज हो सकती है, ऐसा उन्हें कहा गया था। वहीं कई सिख संगठनों ने भी फिल्म की रिलीज का विरोध किया है और दावा किया है कि ये फिल्म उनके समुदाय को नकारात्मक रूप से पेश करती है। अब एक्ट्रेस ने कहा है कि कुछ लोगों को ही इस मूवी पर आपत्ति है। उन्होंने Bhindranwale का बचाव करने वालों पर सवाल उठाया और कहा कि वो संत नहीं बल्कि आतंकवादी था। kangana ranaut ने कहा कि ये हमारा इतिहास है जिसे जानबूझकर छिपाया गया है, हमें इसके बारे में नहीं बताया गया। अच्छे भले लोगों का तो जमाना ही नहीं है। मेरी फिल्म रिलीज होने के लिए तैयार है, इसे सेंसर बोर्ड से सर्टिफिकेट मिल गया है। 4 इतिहासकारों ने हमारी फिल्म को देखा है। kangana ranaut ने आगे कहा, हमारे पास वैलिड डॉक्यूमेंट्स भी हैं, मेरी फिल्म में कुछ भी गलत नहीं है, लेकिन कुछ लोग Bhindranwale को संत, क्रांतिकारी या नेता कहते हैं। उन्होंने दलीलों के जरिए धमकी दी, मुझे भी धमकियां मिली हैं। पिछली सरकारों ने खालिस्तानियों को आतंकवादी घोषित किया है। वो कोई संत नहीं था जो AK-47 लेकर मंदिर में बैठा था। kangana ranaut ने आगे कहा, मेरी फिल्म पर सिर्फ कुछ लोगों को आपत्ति है, वो दूसरों को भी भड़का रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि पंजाब के 99% लोग Bhindranwale को संत मानते हैं। वो आतंकवादी है और अगर वो आतंकवादी है तो मेरी फिल्म रिलीज होनी चाहिए। कंगना ने आगे बताया कि उनकी फिल्म के पोस्टपोन होने से उन्हें आर्थिक नुकसान भी हुआ है। उन्होंने कहा, हम कब तक खुद पाक साफ दिखाते रहेंगे? मैं ऐसा नहीं सोचती। मैंने कभी ऐसा नहीं सोचा था कि लोगों को Bhindranwale को आतंकवादी के रूप में दिखाया जाने पर आपत्ति होगी। मुझे प्रताड़ित किया जा रहा है, ये मेरे लिए बहुत शर्मनाक है। मुझे भी नुकसान उठाना पड़ा है। मेरी फिल्म को सिर्फ 4 दिन पहले ही कैंसिल कर दिया गया था और अब ऐसे में इस मूवी पर क्या विवाद खड़े होने वाले हैं और कंगना की इस बयान पर लोगों का क्या रिएक्शन आता है देखना बड़ा दिलचस्प होने वाला है। तो इस वीडियो में बस इतना ही और इस पर आपका क्या कहना है वो आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना और ऐसे और भी नई अपडेट के लिए Studio Adda को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।